नमस्कार यूट्यूब चैनल एन इन्यूर्स डबल टू में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में जानेंगे टाइप आफ केसिंग इन सेंट्रिफूगल पंप ये नीचे दो डाइगराम दिये गए हैं सेंट्रिफूगल पंप के तो पहले ये देख लेते हैं सेंट्रिफूगल पंप में क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं यह मोटर है जिससे पावर सप्प्लाई की जाती है एक साफ्ट के माध्यम से impeller को और यह driving shaft है जिसका एक end motor के साथ और दूसरा end impeller के साथ connected होता है यह suction pipe है discharge pipe है और suction pipe से water enter करता है और discharge pipe से water बाहर चला जाता है impeller से होता हुआ अब बात करते हैं casing किसे कहते हैं जब impeller से liquid बाहर निकलता है उस समय liquid की ज़्यादा velocity होती है और उस समय यह जुरूरत रहती है कि ऐसी arrangement का प्रियोग किया जाए जिससे आवशकता अनुसार liquid की kinetic energy का pressure energy में conversion हो लेकिन यह सब pump के discharge end से पहले हो जाए और यह भी ध्यान रखना होता है कि साथ में energy loss भी कम से कम हो और इस कारिया को पूरण करने के लिए pump impeller के चारों तरफ जिस air tight casing का प्रियोग किया जाता है उसे casing कहते हैं और सामानिते casing तीन त्रह की होती है सबसे पहले design के अधार पर इसको divide किया गया है volute casing volute casing यह spiral type की होती है जिस कारण इसे spiral casing भी कहती है और इस type की casing में flow area अगर हम देखें यहां टंग होती है टंग से discharge pipe के end तक जो flow area है वो धीरे धीरे gradually increase करता है और इसमें सबसे महतवपूर्ण बात यह है कि area बढ़ने से velocity धीरे धीरे कम हो जाती है और वो परिनाम सवरूप pressure बढ़ने लगता है ज्यादा तर single stage pump volute type casing के ही बने होते हैं और इस casing में प्रसिक्षन करने से यह भी पता लगा है कि casing chamber में eddies formation भी होती है और eddies formation होने से energy का loss होता है जिसके प्रिनाम सवरूप pump की overall efficiency में भी कुछ हद तक कमी आती है दूसरा type है vortex casing जैसा हम इस diagram में देख पा रहे हैं जब impeller और casing के बीच में एक circular chamber include किया जाता है और इस circular chamber को vortex chamber या whirlpool chamber भी कहते हैं तो जब एक circular chamber impeller और casing के बीच में include किया जाए तो उसे vortex casing कहते हैं और इस circular chamber की मदद से कुछ kinetic energy को pressure energy में बदला जाता है जिससे कुछ हद तक जो energy की eddies के formation में विर्थ होती थी उस energy loss को कम किया जा सकता है जिससे pump की performance में improvement होती है और जो pump vortex casing के साथ काम करता है उसकी efficiency volute casing के साथ काम करने वाले pump से ज़्यादा होती है उसके बाद है casing with guide veins इस तरह की casing में impeller को fixed guide blade से cover किया जाता है और यह जो guide blades है एक ring पर series में लगी होती हैं और इस पूरी arrangement को impeller से बाहर है उसको diffuser कहते हैं जो fixed guide blade हैं वह impeller की moving vein से पानी, water या liquid को receive करते हैं fixed guide vein liquid को gradually बढ़ने वाला area प्रवाइड करती हैं जिससे liquid की kinetic energy कम हो जाती है और pressure energy बढ़ने लगती है और इस तरह की casing का तब ही प्रियोग करते हैं जब pump में pump series में connect होते हैं उधारन के तोर पर multi stage deep well pump जिसे submercible या borehole pump भी कहते हैं और जो pump guide blade वाली casing का प्रियोग करते हैं उसकी efficiency maximum होती है लेकिन जब इन्हें अलग अलग प्रस्थीतियों में प्रियोग किया जाए उस स्थीती में इनका कार्या संतोस जनक नहीं रहता मतलब की satisfactory नहीं रहता और जो pump guide blade और wains वाली casing का प्रियोग करते हैं उनको diffuser pump भी कहते हैं और casing with guide blades वाली casing होती है वह volute casing से काफी ज़्यादा महंगी भी होती है दोस्तो आज हमने इस वीडियो में discuss किया अलग अलग त्रे की casing जो centrifugal pump में प्रियोग की जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको like कर सकते हैं share कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ students के साथ और N-Universe 2 को subscribe करना ना भूले जल्दी हाजिर होते हैं एक नए सुबर होते हैं